कहता हूँ आप जुरूर करिए एक काम करिए जब थोड़ा समय मिले तो माता पिता से पूछ कर मोबाइल उठाईए और अपने दादा दादी नाना नानी या घर में जो भी बुजूर्ग हैं उनका इंटर्व्यू रेकॉर्ड किरिए अपने मोबाइल फॉन में रेकॉर्ड क पर देखा होगा ना कैसे पत्रकार इंटर्व्यू करते हैं बस वैसा ही इंटर्व्यू आप कीजिए और आप उनसे सवाल क्या करेंगे मैं आपको सुझाव देता हूँ आप उनसे जुरूर पूछिए कि वो बच्पन में उनका रहन सहन कैसा था वो कौन से खेल खेलते थे कभी नाटक देखने जाते थे, सिनेमा देखने जाते थे, कभी छुटियों में मामा के घर जाते थे, कभी खेत खलिहान में जाते थे, त्योहार कैसे मनाते थे, बहुत से बाते आप उनको पूछ सकते हैं, उनको भी 40-50 साल, 60 साल पुरानी अपनी जिन्दगी में जाना बह आपके लिए 40-50 साल पहले का हिंदुस्तान कैसा था, आप जहां रहते हैं वो इलाका कैसा था, वहां परिशर कैसा था, लोगों के तौर तरीके क्या थे, सब चीजें बहुत आसानी से आपको सीखने को मिलेगी, जानने को मिलेगी, और आप देखें आपको बहुत मजाएगा और परिवार के लिए एक बहुती अमुल्य खजाना एक अच्छा विडियो आल्बम भी बन जाएगा, साथियों ये सत्य है कि आत्मकथा या जीवनी, आटोबायोग्राफी या बायोग्राफी, इतिहास की सच्चाई के निकट जाने के लिए बहुती उप्योगी माध्यम ह होती है, आप भी अपने बड़े बुजूरों से बाते करेंगे, तो उनके समय की बातों को, उनके बच्चपन, उनके युवाकाल की बातों को और आसानी से सबच पाएंगे, ये बहतरीन मोका है कि बुजूर्ग भी अपने बच्चपन के भारे